Hello friend, welcome to my YouTube channel. Friends, आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि BH series number plate या भारत सीरीज नंबर प्लेट क्या है और ये कैसे अप्लाई किया जाएगा और ये किन लोगों को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ओपन करना है और परिवहन सेवा सर्च करना है। जैसे आप परिवहन सेवा सर्च करेंगे आपको इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ से आपको BH series number के बारे में आपको पूरी डिटेल दिखाई देगी। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, BH series number क्या है और कैसे और इसे कौ, कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं और registration process क्या है, तो इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल में बताई जाएगी। तो प्लीज़ वीडियो में बने रहें। तो BH series या भारत सीरीज नंबर में आपको सबसे पहले आप जिस ईयर में आप कोई भी बाइक बाइक या गाड़ी खरीदते हैं तो आप उसका उस साल का ईयर लिखा जाएगा। इसके बाद बी एच यानी भारत लिखा रहेगा। इसके बाद आरटीओ द्वारा फोर डिजिट नंबर प्रोवाइड किया जाएगा, जो नंबर आपको ट्रिपल जीरो वन से लेके फोर नाइन हो सकता है। इसके बाद आपको दो अल्फ़ाबेट रहेंगे जो ए टू जेड के बीच में से कोई भी हो सकता है और इसमें आई एंड ओ को भी इंक्लूड किया जाएगा। इसके बाद बात करते हैं कि कौन से लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सब इसमें गवर्नमेंट एम्प्लॉय अप्लाई कर सकते हैं। उनके लिए अपना आईडी कार्ड का फ़ोटो कॉपी लगाना होगा। देन इसके बाद प्राइवेट एम्प्लॉय भी अप्लाई कर सकते हैं, बट उनके लिए टर्म्स कंडीशन ये है कि प्राइवेट एम्प्लॉय की कंपनी फोर स्टेट यानी चार राज्यों में होनी चाहिए। देन इसके बाद प्राइवेट ऑनर्स यानी जो न्यू बाइक होल्डर या आप व्हीकल होल्डर हैं जो न्यू खरीद बाई करते हैं तो उनको भी नंबर प्लेट अलॉट किया जाएगा। तो registration process कैसे होगा और कैसे अप्लाई, तो चलिए देखते हैं कि registration process क्या है, कैसे कंप्लीट होता है। तो friends, registration process five step में कंप्लीट होता है। तो स्टेप फर्स्ट में क्या, at the time of purchasing of new vehicle the dealer will be the online application form twenty on Vahan portal to behalf of. तो आपको सेकंड स्टेप क्या है, सेकंड स्टेप में selection series type, dealer need to select the series Bharat series.
इस तरीके से थर्ड ऑप्शन आपका होता है कि बाहर required document dealer will be upload the working certificate form 60 official ID card along with the other document. तो स्टेप थर्ड में आपको जैसे अप्लाई करेंगे तो आपको आप डीलर द्वारा आप, आपका आईडी कार्ड या आपका डॉक्यूमेंट अपलोड किया जाएगा। देन इसके बाद फोर्थ स्टेप में अप्रूव होगा आरटीओ ऑफिस द्वारा, आपका जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया जाएगा उसे आरटीओ द्वारा अप्रूव किया जाएगा। देन फाइव स्टेप में आपको फाइनली ऑनलाइन पेमेंट करना होगा आरटीओ टैक्स और motor vehicle tax initial two years के लिए मिनिमम आपको दो साल का टैक्स पे करना होगा। इसके बाद आपको भारत सीरीज या BH series number plate allot किया जाएगा। तो ये फाइव स्टेप्स हैं जिन जिनके द्वारा आप अपने बाइक या व्हीकल्स के लिए आप BH series number plate allot करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you to watching my YouTube channel.